नमस्कार दोस्तों, Electrician Education चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम सभी प्रकार के रजिस्टर अर्थात प्रतिरोध के बारे में बताने वाले हैं। हम इस वीडियो में सभी 22 प्रकार के प्रतिरोध के बारे में आपको बताएंगे। दोस्तों, रजिस्टर अर्थात प्रतिरोध को सामान्यतः दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला लीनियर रजिस्टर। दोस्तों, लीनियर रजिस्टर को रेखीय प्रतिरोध कहा जाता है। इसका मान आपूर्ति सप्लाई और Resistance के मान के अनुसार रेखीय क्रम में घटता या बढ़ता है। और दूसरा नॉन लीनियर रजिस्टर, जिसके बारे में हम वीडियो में आगे बात करेंगे। दोस्तों, हम बात कर रहे थे लीनियर रजिस्टर की, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि लीनियर रजिस्टर भी दो प्रकार का होता है। पहला फिक्स रजिस्टर और दूसरा वेरिएबल रजिस्टर। दोस्तों, फिक्स रजिस्टर का मान नियत होता है। फिक्स रजिस्टर का IEE सिंबल और IEC symbol ऐसा होता है। दोस्तों, हम सभी प्रकार के फिक्स रजिस्टर को जान लेते हैं। फिक्स रजिस्टर के क्रम में पहला होता है कार्बन कंपोजिशन रजिस्टर। दोस्तों, कार्बन कंपोजिशन रजिस्टर का प्रयोग सामान्यतः पीसीबी बोर्ड पर करते हैं। यह दो प्रकार का होता है। पहला होता है pellet type carbon composition resistor. दोस्तों, इस रजिस्टर में कार्बन या ग्रेफाइट के चूर्ण भरे होते हैं। दूसरा होता है filament type carbon composition resistor. दोस्तों, इसमें कार्बन की फिलामेंट को रजिस्टर के अंदर प्रयोग किया जाता है, जैसा कि डायग्राम में दिखाया गया है। दोस्तों, फिक्स रजिस्टर के क्रम में दूसरे नंबर पे आता है वायर वाउंड रजिस्टर। दोस्तों, वायर वाउंड रजिस्टर अलग-अलग पावर क्षमताओं के लिए अलग-अलग प्रकार से डिजाइन किए जाते हैं। अभी जो आप देख रहे हैं ये सभी निम्न पावर के वायर वाउंड रजिस्टर हैं। दोस्तों, ये हाई पावर के वायर वाउंड रजिस्टर हैं। दोस्तों, फिक्स रजिस्टर के क्रम में तीसरे नंबर पे आता है थिक फिल्म रजिस्टर। दोस्तों, थिक फिल्म रजिस्टर चार प्रकार का होता है। पहला फ्यूजिबल रजिस्टर, दूसरा सरमेट फिल्म रजिस्टर, तीसरा मेटल ऑक्साइड रजिस्टर। दोस्तों, मेटल ऑक्साइड रजिस्टर के अलग-अलग पॉइंटों का Resistance अलग-अलग होता है। चौथा थिक फिल्म पावर रजिस्टर। दोस्तों, थिक फिल्म पावर रजिस्टर एक हाई वैल्यू का रजिस्टर होता है। दोस्तों, फिक्स रजिस्टर के क्रम में चौथे नंबर पे आता है थीन फिल्म रजिस्टर। दोस्तों, थीन फिल्म रजिस्टर दो प्रकार के होते हैं। पहला कार्बन फिल्म रजिस्टर।
दूसरा, मेटल फिल्म रजिस्टर। दोस्तों, अब तक मैंने आपको फिक्स रजिस्टर के बारे में बताया, अब हम जानेंगे वेरिएबल रजिस्टर। दोस्तों, वेरिएबल रजिस्टर सामान्यतः पांच प्रकार के होते हैं। वेरिएबल रजिस्टर के क्रम में पहले नंबर पे है रियोस्टेट। दोस्तों, हम सभी प्रकार के वेरिएबल रेजिस्टेंस को सुगमता से उनके मान के अनुसार घटा या बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, रियोस्टेट एक वेरिएबल रजिस्टर होता है जिसका प्रयोग सामान्यतः प्रयोगशालाओं में किया जाता है। दोस्तों, वेरिएबल रजिस्टर के क्रम में दूसरे नंबर पे आता है पोटेंशियोमीटर। दोस्तों, पोटेंशियोमीटर को एक निश्चित सीमा के बीच घटा या बढ़ाकर सेट किया जाता है। इसका प्रयोग सामान्यतः वॉल्यूम सेट करने जैसे कार्यों में लिया जाता है। वेरिएबल रेजिस्टेंस के क्रम में चौथे नंबर पे है ट्रिमर। दोस्तों, ट्रिमर का प्रयोग पीसीबी बोर्ड पर किया जाता है। इसके रेजिस्टेंस को वेरी करने के लिए स्क्रू ड्राइवर जैसे उपकरण का प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, वेरिएबल रेजिस्टेंस के क्रम में चौथे नंबर पे है ट्रिमपोर्ट। दोस्तों, ट्रिमपोर्ट का प्रयोग भी पीसीबी बोर्ड पर ही किया जाता है। दोस्तों, वेरिएबल रेजिस्टेंस के क्रम में पांचवें नंबर पे है ट्रिमपोर्ट मेटल प्रीसेट। दोस्तों, ट्रिमपोर्ट मेटल प्रीसेट एक 100 ओम का एक वेरिएबल रजिस्टर होता है और इसका प्रयोग भी सामान्यतः पीसीबी बोर्ड पर ही किया जाता है। दोस्तों, अब तक हम लीनियर रेजिस्टेंस के दोनों भाग अर्थात फिक्स रजिस्टर और वेरिएबल रजिस्टर के बारे में जानें। अब हम बात करेंगे नॉन लीनियर रेजिस्टेंस की। दोस्तों, नॉन लीनियर रेजिस्टेंस को एक गैर रेखीय प्रतिरोध कहा जाता है, अर्थात इसका रेजिस्टेंस आपूर्ति सप्लाई के अलावा अन्य सोर्सेस पर भी निर्भर करते हैं। ये सोर्सेस तापमान, प्रकाश और वोल्टेज का असमानता होती है। दोस्तों, नॉन लीनियर रेजिस्टेंस को चार प्रकार से वर्गीकृत किया गया है। दोस्तों, नॉन लीनियर रेजिस्टेंस के क्रम में पहले नंबर पे है थर्मिस्टर। दोस्तों, थर्मिस्टर एक ऐसा रेजिस्टेंस है जिसका प्रतिरोध उसके तापमान के साथ बहुत अधिक परिवर्तित होता है। अन्य प्रकार के प्रतिरोध भी तापमान परिवर्तन के साथ परिवर्तित होते हैं, किंतु यह परिवर्तन बहुत कम होता है, जबकि थर्मिस्टर का तापमान बदलने पर उसका प्रतिरोध बहुत अधिक बदल जाता है। दोस्तों, थर्मिस्टर दो प्रकार का होता है। पहला होता है पीटीसी थर्मिस्टर अर्थात पॉजिटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट रजिस्टर। दोस्तों, पीटीसी थर्मिस्टर की बाह्य तापमान बढ़ने पर इसके रेजिस्टेंस का प्रतिरोध बहुत अधिक बढ़ जाता है और इस स्थिति में यह प्रवाहित होने वाली करंट का मान घटा देता है। दोस्तों, थर्मिस्टर का दूसरा प्रकार होता है एनटीसी थर्मिस्टर अर्थात निगेटिव टेम्परेचर कोफिशिएंट रजिस्टर। दोस्तों, एनटीसी थर्मिस्टर का प्रारंभिक Resistance बहुत अधिक होता है, अतः इसके सर्किट में से करंट बहुत कम प्रवाहित होता है। दोस्तों, इस Resistance के तापमान बढ़ने से इसका प्रतिरोध बहुत ही कम हो जाता है और इस स्थिति में करंट प्रवाह का मान अपने उच्च स्थिति पर पहुंच जाता है। इसका प्रयोग हम टाइमर सर्किट आदि में करते हैं। दोस्तों, नॉन लीनियर Resistance के क्रम में दूसरे नंबर पे आता है LDR फोटो Resistor अर्थात लाइट डिपेंडेंट Resistor. दोस्तों, LDR की विशेषता यह है कि जब इस पर प्रकाश की किरणें पड़ती हैं तो इसका Resistance मान घट जाता है और इसमें से प्रवाहित होने वाली करंट का मान बढ़ जाता है। दोस्तों, LDR का प्रयोग सामान्यतः ऐसे स्ट्रीट लाइटों में किया जाता है जो सूर्य के प्रकाश में स्वतः बंद हो जाते हैं और अंधेरे में स्वतः स्टार्ट हो जाते हैं। दोस्तों, नॉन लीनियर Resistance के क्रम में तीसरे नंबर पे है वेरिस्टर। दोस्तों, वेरिस्टर की विशेषता यह है कि इसके Resistance का मान निर्धारण इसमें बहने वाली करंट करती है। वेरिस्टर में कम करंट पर इसके प्रतिरोध का मान अधिक होता है और अधिक करंट पर इसके प्रतिरोध का मान कम हो जाता है। इसे VDR अर्थात वोल्टेज डिपेंडेंट Resistor भी कहा जाता है। दोस्तों, नॉन लीनियर Resistance के क्रम में चौथे और आखिरी नंबर पे है सरफेस माउंट एसएमडी। एसएमडी का पूर्ण रूप सरफेस माउंट डिवाइस होता है। दोस्तों, इस Resistance का प्रयोग सामान्यतः पीसीबी प्लेटों पर ही किया जाता है। दोस्तों, इस वीडियो में हमने सभी टाइप के Resistance के बारे में जाना। ऐसी ही सभी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसों के बारे में जानकारी प्राप्त करने और हमसे जुड़ने के लिए आप हमारे चैनल Electrician Education को सब्सक्राइब कर दें और नोटिफिकेशन बेल को दबाकर ऑल पर कर दें, ताकि हमारे द्वारा अपलोड की जाने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। दोस्तों, ये वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दें। मिलते हैं दोस्तों कल एक नए वीडियो में। धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।